लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। चिराग जी, आपने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी, इस बार चौंकाने वाले नाम सामने आए, सबसे ज़्यादा आपने युवाओं को ही इस बार मौका दिया।
भाई बिल्कुल, ये हम लोग की सोच भी थी और मैं हमेशा मैंने इस बात को मैंने कहा है कि मैं जात पात धर्म मजहब में मैं विश्वास नहीं रखता हूँ। मेरे लिए युवा अपने में एक जाति है, महिला अपने में एक जाति। मेरे प्रधानमंत्री भी कई मंच से इसका जिक्र करते हैं, वो किसानों को एक जाति मानते हैं। तो ऐसे में ये ज़रूरी है कि जिनकी आप बात करें उनका रिप्रेजेंटेशन भी हो। भारत एक युवा देश है। बिहार का अगर हम जिक्र करें, लगभग पैंसठ प्रतिशत लोग ऐसे हैं जिनकी आयु पैंतीस वर्ष से कम है। मैं खुद अपने मेरे तमाम सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पे अगर आप देखेंगे तो मैंने युवा बिहारी अपने नाम के आगे लिखा है। एक आध बार प्रधानमंत्री जी ने भी मुझे युवा बिहारी कहकर उन्होंने मुझे बुलाया। तो ऐसे में जब मैं युवा बिहारियों की मैं बात करता हूँ, ज़रूरी है उन युवा बिहारियों का रिप्रेजेंटेशन भी हो। ऐसे युवा चेहरे सामने आए जो कि मेरे प्रदेश को, बिहार को उस छवि में दिखाने का काम करें। इसी प्रयास के साथ मुझे खुशी है कि मेरे संसदीय बोर्ड ने जहां जहां युवाओं को प्राथमिकता दी, वहीं महिलाओं का भी उचित रिप्रेजेंटेशन किया। और ऐसे युवा, ऐसी महिलाएं जिनको शिक्षा भी मेरे लिए बहुत ज़्यादा महत्व रखती है। और मैं मानता हूं कि बिहार को अगर इन जात पात धर्म मजहब की बेड़ियों से अगर बाहर निकालना है तो ऐसे में पढ़े लिखे युवाओं का सामने आना ज़रूरी है। तो ये वो चेहरे हैं और मैं कतई उन इनसिक्योर नेताओं में से नहीं हूं जो कि अपने समकक्ष को आगे नहीं आने देते और उनको लगता है कि कहीं ये युवा इनसे आगे ना निकल जाएं। ऐसे में जितने ये युवा चेहरे हैं, भले वो राजेश राजेश हों या शांभवी हों, आप इनकी क्वालिफिकेशंस आप देखिए। अरुण भारती जी, उनके सारी काबिलियत को समाहित कर दिया जाता है ये कहकर कि वो मेरे जीजा हैं, बट अगर आप उनकी क्वालिफिकेशंस आप देखें, उनका बैकग्राउंड अगर आप देखें, एक सक्सेसफुल बिजनेसमैन जिस पृष्ठभूमि से आते हैं, उनकी मदर ने बिहार की राजनीति में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाने का उन्होंने काम किया। तो ये ऐसे चेहरे हैं जो कि कल को जब भारत की संसद में जाएंगे और बिहार से जुड़े हुए विषयों को उठाएंगे तो सही मायनों में बिहार की वो तस्वीर देश और दुनिया के सामने आएगी जो आनी चाहिए। आज जिस तरीके से बिहार की एक छवि बना दी गई है, ऐसे में मुझे लगता है कि ये पढ़े लिखे युवा चेहरे जब बिहार को रिप्रेजेंट करेंगे तो सही मायनों में बिहार की वो सशक्त, खूबसूरत, एडुकेटेड यंगस्टर्स की वो छवि सामने आएगी जिसकी उम्मीद हम सब करते रहे हैं।
यह कारण तो नहीं रहा कि 2019 में जिस तरह से आपने टिकट दिया लोगों को, आपके सांसद जीत के भी आए, पर बीच में ही आपको धोखा उन्होंने दिया और इस बार आपने नए लोगों को मौका दिया, तो क्या ये आपके कंट्रोल में रहेंगे?
भाई कंट्रोल में आप किसी को नहीं रख सकते। मेरा अपना खून मेरे कंट्रोल में जब नहीं रहा, मेरे छोटे भाई हों, मेरे चाचा जी हों, जब जब परिवार के लोगों ने, मैं तो अपनों से धोखा खाया हुआ हूँ भाई। तो ऐसी उम्मीद या अपेक्षा किसी से रखना, बट हाँ, जब आप वैचारिक तौर पर जब आप किसी के साथ आप जुड़ते हैं तो मैं मानता हूं कि वो ज़्यादा मजबूत बंधन होता है। ऐसे में ये युवा हैं, इनके साथ मैं रिलेट कर सकता हूं, ये मेरे साथ रिलेट कर पाते हैं, तो मैं मानता हूं कि वो विचारों का ज़्यादा मजबूत संबंध हम लोग के बीच में होगा।
नए चेहरों को तो आपने मौका दिया, पर बागी को भी आपने मौका दिया।
आ, बिल्कुल, और इस बात खैर ये जो भी फैसला लिया गया ये पार्टी के द्वारा ये लिए गए फैसले हैं और पार्टी हर स्तर पर मंथन करती है, चिंतन करती है। कई ऐसे लेवल्स हैं जहां से प्रत्याशियों के नाम छन कर ऊपर आते हैं। बिहार संसदीय बोर्ड हो, यहाँ का कोर ग्रुप हो या केंद्रीय संसदीय बोर्ड हो, और फिर केंद्रीय कोर ग्रुप में इन तमाम नामों पर चर्चा होती है। क्राइटेरिया तय होता है, विनेबिलिटी एक बहुत बड़ा क्राइटेरिया है जिसके आधार पर ये सारे फैसले लिए जाते हैं कि कौन जीतने के लिए सबसे प्रबल दावेदार कौन है। उसके लिए पार्टी कई तरीके के सर्वेस कराती है, कई तरीके के फीडबैक्स हम लोग लेते हैं, भले वो मेरे मीडिया के साथियों के माध्यम से लिए गए फीडबैक हों, संगठन के माध्यम से लिए गए फीडबैक हों, या विभिन्न और स्तर पर पार्टी फीडबैक्स इकट्ठे करती है, सर्वेस कराती है और विनेबिलिटी के हिसाब से अपनी रिपोर्ट को ऊपर कोर ग्रुप के सामने रखा जाता है। तो ये तमाम फैक्टर्स रिस्पॉन्सिबल होते हैं। हैविंग सेड that, इस बात को मैंने सुनिश्चित किया कि जो भी ऐसे नाम या चेहरे जो सिर्फ टिकट के लालच में आ रहे हों, उनको हम लोगों ने कतई कंसिडर नहीं किया। कई ऐसे नाम, कई ऐसे चेहरे थे जो कि जब टिकट की जब औपचारिक घोषणा हो गई थी उसके बाद उन्होंने हम लोग के दरवाजे खटखटाने शुरू किए। वीणा जी की बात है, जब मेरी नानी का निधन हुआ था तब से मेरी माँ के साथ, मेरे परिवार के साथ पार्टी के कार्यक्रमों में आप ही लोगों ने लंबे समय से उनको पार्टी के हर कार्यक्रमों में देखा। वो पश्चाताप उनकी आंखों में हमने पार्टी के लोगों ने महसूस किया। हैविंग सेड that, मेरी शिकायत ज़रूर उनसे रहेगी कि उन्होंने ऐसा किया क्यों था, बट अंतोगत्वा जो भी फैसला लिया गया है वो पार्टी के हित को, जब 4 जून को जब रिजल्ट्स आए और जो लक्ष्य हम लोगों ने बिहार में हम लोगों ने तय किया है कि 40 की 40 सीटें हम लोग जीतेंगे, उस लक्ष्य को साबित करने वाला रिजल्ट हो, उसके आधार पर ये सारे फैसले लिए गए।
एक आरोप आप पे भी लग रहा है, बीजेपी हो या फिर, फिर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हमेशा ही परिवारवाद को लेकर मुखर रहते हैं, पर आपने अपने जीजा जी को ही टिकट दिया, कारण क्या रहा?
भाई, जैसा मैंने अभी कहा कि अगर आप उनकी सारी काबिलियत को समाहित कर देंगे सिर्फ ये कहकर कि वो मेरे जीजा हैं, तो ये भी गलत है। मुझे लगता है लोकसभा के अंतिम सत्र में मेरे प्रधानमंत्री ने बहुत खूबसूरती से अपनी बातों को उन्होंने रखने का काम किया, परिवारवाद की परिभाषा उन्होंने बताई और उन्होंने भी इस बात को स्पष्ट कहा कि अगर कोई संघर्ष करके मेहनत कर कर अगर आगे आता है, मैं इनको सिर्फ इसीलिए टिकट ना दूं ये मेरे परिवार के हैं, ये सोच भी गलत है। उनकी अपनी पृष्ठभूमि देखिए, उनकी माँ देखिए, वो भी एक राजनीतिक पृष्ठभूमि से आते हैं। ऐसे में और वो मेरे बुरे दिनों में जिस तरीके से वो पार्टी के साथ वो रहे, पार्टी के साथ उन्होंने संघर्ष करने का काम किया। और फिर मैं वापस दोहराता हूँ, मोर देन एनीथिंग एल्स मेरे लिए सबसे इम्पोर्टेंट क्राइटेरिया ये था कि ऐसे युवा सामने आए जो कि वेल एडुकेटेड हों, आर्टिकुलेट हों, अपनी बातों को खूबसूरती से वो रख पाएँ, बिहार की वो छवि बना पाएँ जिस छवि की चाहत हम सारे बिहारियों को रही है। और मुझे लगता है मेरे उन तमाम क्राइटेरियाज में वो सूट करते हैं।
बीते दिनों पहले आपने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से मुलाकात की, तस्वीरें सामने आई, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार आपको गले भी लगा रहे हैं, आपने उनकी नीतियों का भी विरोध किया, तो क्या लगता है कि जो गले गिले शिकवे थे वो सभी दूर हो गए अब?
भाई देखिए, हम लोग एक बड़े लक्ष्य की ओर अग्रसर हो रहे हैं। एक ऐसा लक्ष्य जहां पे प्रधानमंत्री जी को तीसरी बार देश का प्रधानमंत्री बनाने का लक्ष्य है, 400 से ज़्यादा सीटें जीतने का लक्ष्य है, जिसमें 40 की 40 बिहार की सीटें एक महत्वपूर्ण अपना योगदान देंगी। ऐसे में राजनीति का विद्यार्थी हूं, हम लोग को पढ़ाया भी जाता है, सिखाया भी जाता है कि राष्ट्रहित से ऊपर कुछ नहीं होता। उसके बाद गठबंधन का हित है, उसके बाद आपके दल का हित है, अंत में कुछ बचे तो इंसान अपने व्यक्तिगत हितों की चिंता कर सकता है। मैं मानता हूं कि राष्ट्रहित में मौजूदा प्रधानमंत्री का तीसरी बार प्रधानमंत्री बनना जरूरी है। उस हित को साधने के लिए गठबंधन के हित को प्राथमिकता देना जरूरी है। गठबंधन मजबूत रहे, इंटैक्ट रहे। ये बहुत बड़ी चूक हम लोगों से होगी अगर हम लोग आपसी मतभेद में उलझ गए तो इसका सिर्फ और सिर्फ नुकसान गठबंधन को होगा, लाभ विपक्ष के लोग ले जाएंगे। ऐसे में मुझे लगता है बहुत मैच्योरिटी के साथ दोनों दल के नेताओं ने, लोजपा हो या जनता दल यूनाइटेड हो, हम लोगों ने एक तालमेल बैठाकर जो बड़ा लक्ष्य है प्रधानमंत्री जी को प्रधानमंत्री बनाने का, उस लक्ष्य को साधने की ओर हम लोग अग्रसर हो रहे हैं। और इसी सोच के साथ ये तमाम दल इस गठबंधन में मजबूती से हम लोग एक मंच पर हैं।
हाजीपुर आपके पिता की कर्मभूमि रही है, वो वहाँ से चुनाव लगातार जीतते आए हैं। आप इस बार चुनाव लड़ रहे हैं हाजीपुर से ही, वहाँ की जनता को क्या संदेश देंगे और अपने पिताजी का रिकॉर्ड आप खुद तोड़ेंगे क्या?
पापा हमेशा कहते थे, आपको भी शायद उन्होंने कई बाइट्स में कहा होगा कि एक पिता को सबसे ज़्यादा खुशी तब होती है जब उसका बेटा या बेटी उससे आगे निकले। तो मैं मानता हूँ पापा खुश ज़रूर होंगे अगर मैं उनके रिकॉर्ड को तोड़ पाया। हैविंग सेड that, Hajipur की जनता, पापा ने बहुत बड़े बड़े पैरामीटर्स सेट किए हुए हैं, वो अपेक्षाएं ज़रूर वहाँ की जनता की मुझसे भी होंगी, वो उम्मीदें होंगी। मैं बस ये उम्मीद करता हूँ और ये विश्वास दिलाता हूँ कि उनकी उम्मीदों पे खरा उतरने का मैं पूरी तरीके से मैं प्रयास करूँगा, पूरी ईमानदारी से वही मेहनत करूँगा जो मेरे पिता करते थे और जिस तरीके से उन्होंने हाजीपुर को देश दुनिया में आगे लेकर जाने का कार्य किया, वही प्रयास मैं भी करूँगा।
आपके चाचा से आपकी नाराज़गी दूर हो गई? दो दिन पहले तक वो कहीं नहीं थे, एनडीए में भी नहीं थे, ना तो महागठबंधन में उन्होंने संपर्क भी साधा था, पर वहाँ पे बात नहीं बन पाई। अब वो एक्सपोस्ट पे कह रहे हैं कि मैं एनडीए का ही अंग हूँ, मोदी का परिवार हूँ।
नहीं, ठीक है, अच्छी बात है, गठबंधन में जितने लोग आए गठबंधन को मजबूती मिलेगी। देखिए, अलग होने का फैसला, और मैं सिर्फ पार्टी परिवार की बात नहीं कर रहा, मैं गठबंधन की बात कर रहा हूँ। कुछ समय पहले, हफ्ता दस दिन पहले गठबंधन से अलग होने का भी फैसला उन्हीं का ही था। उन्होंने ही इस्तीफा दिया था इस उम्मीद से कि संभवतः बाकी कहीं पर उनका समावेश हो जाए। I think he is not possible possibly all the possible doors, पर वहाँ से संभवतः शायद कहीं पे कोई बात नहीं बनी। बट बहरहाल अब जब वो गठबंधन में वापस आए, अच्छी बात है।
दो आखिरी सवाल रहेंगे बस। समस्तीपुर सीट आपके खाते में आई, प्रिंस राज ने कभी आपसे संपर्क किया कि वहां से मुझसे फिर से चुनाव लड़ना है?
नहीं, बिल्कुल भी नहीं, मुझसे कोई संपर्क नहीं।
एक आखिरी सवाल, आपके पार्टी के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष थे अरुण कुमार, जहानाबाद से पूर्व सांसद हैं, उन्होंने साफ-साफ कहा कि चिराग पासवान ने मुझे धोखा दिया, मैंने चिराग पासवान को कभी धोखा नहीं दिया, जब वो उनका वक्त खराब था तो मैंने अपने पार्टी का विलय उनके साथ किया।
बिल्कुल मैं मानता हूँ इस बात को और मैंने हमेशा इस बात का सम्मान किया और आदरणीय अरुण जी को मैंने सिर्फ अपना अभिभावक कहा ही नहीं है, मैं मानता भी हूँ। और बट ऐसे में आ, मुझे नहीं पता कि ये गलत फहमी कहाँ से आई, जब मेरे पास वो सीट ही नहीं थी जहाँ से वो चुनाव लड़ना चाहते थे, जब गठबंधन के द्वारा वो सीट मुझे दी ही नहीं गई, नवादा हो या जहानाबाद हो, जब वो सीट मेरे खाते में ही नहीं आई तो मैं कहाँ से मैं उनको लड़ा सकता था। ऐसे में ये कहना कि मैंने उन्हें धोखा दिया, मुझे नहीं लगता कि उचित है। बट हैविंग सेड दैट, मुझसे बड़े हैं, उनकी नाराज़गी भी मेरी सर आंखों पर, उनसे मैंने संपर्क भी साधा, उनसे बात भी की और उम्मीद करता हूँ कि आने वाले दिनों में उनकी नाराज़गी मुझसे ख़त्म होगी, क्योंकि इसमें मेरे हाथ में कुछ नहीं था। अगर मेरे हाथ में संभवता होता तो मैं हर संभव प्रयास करता उनका समावेश करने का, बट जब वो सीटें ही जहाँ से वो चुनाव लड़ना चाहते थे वो गठबंधन में आ, मेरे खाते में आई ही नहीं, तो ऐसे में आ, मेरे लिए संभव ही नहीं था उनको चुनाव लड़वाना।
तो चलिए, हमारे साथ लोक जनशक्ति पार्टी रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान थे, जिन्होंने अपनी पार्टी से युवा उम्मीदवारों को मौका दिया है और साफ तौर पे कहा है कि युवा ही बिहार का प्रतिनिधित्व करेंगे। सहयोगी अभिषेक के साथ मैं शिवम, जी मीडिया, पटना।